नमस्कार दोस्तों आज जीवन किस सल्टी के विशेद में थोड़ी बात आप से करूँ समंदर पर एक्साइज कर रहा था एकांत में था तो कुछ जहन में आया जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो सकता आप मेरी बात से सहमत नहीं हो लेकिन मेरे जहन में आई हुई बात है जो मुझे सच लगी वो आप से शेयर कर रहा हूँ दोस्तों हम इस दुनिया में अकेले आते हैं और यहां से अकेले जाते हैं तो हम अकेले आते हैं और इस दुनिया के मेले में जीते हैं और चले जाते हैं तो जब हम आते अकेले हैं और जाते अकेले हैं तो हम जीने के लिए इस मेले में किसी का साथ धूनने के लिए तिने बेता आप क्यों रहते हैं हम यूँ समझें कि हम किसी का हाथ पकड़ के इस मेले में आये थे हम पैदा हुए थे कोई अध्रश्य हाथ था जो हमें लेके आये था इस मेले में और वो अध्रश्य हाथ मौत के समय में अंतिक्षण में हमें लेके चला जाए तो फिर हम इस मेले में उसके हाथ को छोड़ कर दूसरों के हाथ पकड़ने के लिए क्यों बेताब रहते हैं वो अद्रश्य हाथ तो हमारे साथ हमारे साये की तरह हमेशा बनाई हुआ रहता है हम इस बात को ऐसे समझें कि जैसे हम मेला देखने जाते हैं तो हम नहीं कोई एनॉंस्मेंट सुनते हैं मेले में कि हाँ ये बेहनों भाईयों एक बच्चा गुम हो गया है जिसने लाल कलर के कपड़े पहने है वो अपना नाम नहीं बता पा रहा है जिस किसी सजन का हो ले जाए और पीछे से आवा जाए कि हाँ अरे मेरा बच्चा है ये गुम हो गया तो वैसी उपर वाला हमारे चारों कौन से हाथ को ढूड़ रहे हैं और किस से मदद मांग रहे हैं उपर किसके मदद मांग रहे हैं उपर उपने की उसका हाथ हमेशा साथ में है वो साथ में लेके आया है साथ में लेके जाया है इसको कुछ और ऐसे समझें कि जैसे अंधेरा अंधेरा हमेशा है सूर्य आता ह और अंधिरा मिट जाता है, फिर सूर्य डूपता है और अंधिरा फिर से आ जाता है, यारी अंधिरे का वजूद, अंधिरे का अस्तित्व इतना बड़ा है, उसमें सूर्य उगता है और अस्त होता है, उतनी देर अंधिरा छड़ जाता है, फिर अंधिरा या दूपता है, त वो शास्वस्तत्य, मौत के बाद का और पैदा होने से पहले खस समय है, उसमें तो हम किसी के साथ हैं, कोई तो है जो इतने बड़े अंदकार में भी हमारे साथ रहा होगा, जितनी देर का यह उजाला है, उतनी देर भी हमारे साथ है, मतलब 360 हमारे साथ ही है, पर सूर्य की श्रॉष्णी में उसके होने को हम देख नहीं पार, तो मैं कहूं अगर समझूं और उसको कहूं तो बाद यही है कि आये थे अकेले, जाना है, अकेले है, फिर इस मेले में भटक न जाया है उसका हाथ, घुम न हो जाया है, वो तो पीछे है, वो तो समाली रहा है, बस वो थोड़ी देर के लिए ढील दे देता है, कि हम देखत अच्छा, चलो कोशिश कर रहा है, फिर वो पकड़ी लेगा, जैसे ही गिरेंगे, वो समाल लेगा, तो इतने सरवशक्तिमान का हाथ हमारे सर पे हमेशा है, तो फिर किसी और के हाथ को क्या धून रहे हो, मस्त रहो, आयाश करो, बस ये बात जो जैन में, धन्यबाद, अध झाल, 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 झाल,